हेलो एव्रीवन वेल्कम टू एक्जाम टेज़ी सो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं बीएच्व इस्पार्ट राउन पीजी का जो अलेडी स्टार्ट हो गया है पूरा एट्प्लिकेशन प्रोसेस बहुत सारे इस्ट्वन के यह कोश्चन आ रहा है सर बी देखना यह है कि जो पीजी कोर्स का जो स्पॉर्ट राउंड है यह फोर्थ ऑफ अगस्त तक रात के 12 बज़े तक आप अप्लाई कर सकते हैं यानि कि आप जो पहला जीज आपको देखना है कि इसमें सब को अप्लाई करना है जिनको एडमिशन चाहिए वह अप्लाई करना है रेगुलर फॉर्म फिल कर चुके हैं तब उनको दुवारा अप्लाई करने की जोरत नहीं है लेकिन इस पॉर्ट राउंड में मैं दुवारा बता दू कि हरे एक कैंडिडेट को रेइस्टर करना पड़ता है सेपरेटली इरिस्पेक्टिव वह पहले उन्होंने बी एच लेने के लिए इंट्रेस्टेड हैं उनको अप्लाई करना है ठीक है सबसे पहले आपको अप्लाई करना है यहां पे जो है अप्रिकेशन के लिए जो है आपको लिंक दिया गया और इसका जो फी है यह नॉन डिफिटेवल फी आपको है वह 500 पर प्रोग्राम आपको जो है इ้ करना है तो पहले किए लिएमोरे कीरा है नहीं उससे फर्क नहीं पड़ता है अगर आप इस पॉर्ट में अप्लाई करना चाहते हैं अगर आकने कहीं और अडुसाण लेने का तो आप को जो है apply separately new registration करना पड़ेगा बस यह समाद लेजे new registration so कौन को eligible है the following candidates are will be eligible to register in the spot round candidate who have not registered for BHU PG counseling so far जिन्होंने पहले BHU का application form नहीं fill किया था वो भी eligible है यह नहीं कि पहले जो पहले नहीं fill किया था वो नहीं गर सकता अगर आपने पहले BHU PG का application form नहीं भी fill किया था तो आप spot round में participate कर सकते हैं बस condition यही है कि आपका CVT का score card होना चाहिए आपने CVT exam में appear होना चाहिए ठीक है और जिन्होंने पहले ही BHU PG counseling process में आप लोगों ने apply किया था लेकिन during regular round जो 5th round तक जो allotment हुआ अगर आपको college apply नहीं हुआ कोई seat नहीं हुआ तो आप भी apply कर सकते हैं अगर आपको seat offer किया गया था लेकिन आपने फीड सही समय पर deposit नहीं किया तो उस case में भी आप apply कर सकते हैं ठीक है अगर आपने free deposit कर दिया लेकिन आपने अगर admission cancel या withdraw करा लिया और या फिर आपका verification के time में या हो सकता है आपके certificate नहीं available होंगे माक्सित नहीं available होगा तो किसी भी case में आपने admission लेकि भी cancel करा लिया लेकिन अब आपको कहीं दूसरी जगह admission नहीं मिलना रहा तो आप plan करेंगे बीहची में आके दुबारा admission लेने का तो आप spot round में separate new fresh application डाल सकते हैं सो यह तो हो गया है कौन-कौन spot round में apply नहीं कर सकते हैं वो सारे candidate जिन्होंने already अपने seat जो है freeze कर दिया है 1-5 round तक का जो start वा तक counseling process जिसमें already student को admission मिल गया है किसी भी college में और याफी department में और आपने seat को freeze कर दिया है तो आप जो है दुबारा apply नहीं कर सकते हैं और spot round कौन-कौन से course में नहीं है MPA, MFA, MPA, WPA, GDP, I courses तो यह समय आपके spot round नहीं है ठीक है तो जो भी आपको जो है जिस भी course में apply करना है तो यहाँ पर जो seats के बारे में discuss कर लेंगे कि total कौन से category में किस college में कितने seats available है उससे भी आपको पता चाल जाएगा कि आप अगर admission लेना चाहते हैं तो आपके लिए कितने seat हैं आप कौन से category में belong करते हैं वह paid seat है non paid seat है सब के बारे में हम लोग आपको detail में information देंगे और माल लिजे अगर आपको बीएच में admission नहीं लेना है क्योंकि अभी बहुत सारे उनिवर्सिटी जहां पर spot round start होगा बहुत सारे students को इनके बारे में चीज़े पता ही नहीं है तो फटफट आप इस number पर call या message कर दीजी और चैनल को भी subscribe कर लिए notification बेल भी दबा लेजिए इसके अलावा भी आपके पास कोई question है तो आपको और message करके भी पूच सकते हैं so thank you and we wish you all the very best